Hello everyone, this is Sonu Chaudhary this side and आज हम लोग, जैसा मैंने लास्ट क्लास में या लास्ट वीडियो में आपको बोला था कि IPO process in India discuss करेंगे। Initial public offer जब होता है सो उसके कुछ स्टेप्स होते हैं एंड वो स्टेप्स ही हम डिस्कस करने वाले हैं। ipo आपके एग्जाम में अलग से भी पूछा जा सकता है एंड उसके लिए आपके पास मैटर होना ज़रूरी है लिखने के लिए। So these are the seven steps. Technically ये एक स्टेप नहीं है, that's why मैंने इसको रेड में लिखा है। आपकी मर्जी, आप चाहें इसको इंक्लूड कर सकते हैं अपने आंसर में, हटा देंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सो बात शुरू करते हैं। मैंने लास्ट वीडियो में आपको मीनिंग बताया था कि how shares can be issued in various modes, whether IPO, FPO, private placement, rights issue और भी थे। जिन लोगों को वो चीज़ नहीं पता, डिस्क्रिप्शन में नीचे जाके वो लोग वीडियो देख सकते हैं। So IPO process in India, जो इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग आप लोग करते हैं, वो किस तरीके से काम करती है। सो, सबसे पहला स्टेप है hire a investment bank. India में हम लोग इन्वेस्टमेंट बैंक नहीं कहते हैं, हम लोग बोलते हैं अंडरराइटर्स। पर अंडरराइटर्स एंड इन्वेस्टमेंट बैंक एक ही चीज़ होती है। इन्वेस्टमेंट बैंक बेसिकली वो ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो सेटअप करी गई हैं सो that कि आप मार्केट से जब शेयर्स वगैरह इशू कर रहे हैं तो कंपनीज की हेल्प हो सके, उनकी हेल्प करने के लिए। सो अंडरराइटर्स क्या होते हैं? अंडरराइटर्स मैं बहुत प्रिसाइजली बताऊंगा क्योंकि हम लोग यहाँ पे अंडरराइटर्स डिस्कस नहीं कर रहे हैं इस वीडियो में। अंडरराइटर्स अगर आपको जानना है तो फर्दर अगर फ्यूचर में कोई वीडियो आएगी तो मैं उसका लिंक नीचे ऐड कर दूंगा। अंडरराइटर्स का बहुत सिंपल सा मतलब होता है, अंडरराइटर्स मतलब हमारे देश में, इंडिया में सेबी ने ये रूल बना रखा है कि जब भी आप शेयर्स इशू करेंगे तो उसके 90% बिकने चाहिए। इस रूल को बोलते हैं मिनिमम सब्सक्रिप्शन। अब भाई 90% अगर बिक गए तो बढ़िया, नहीं बिके तो जितना भी पैसा आया वो सब वापस करो, नुकसान हो गया। अंडरराइटर्स क्या करते हैं, एग्जाम्पल के लिए भाई मैंने शेयर्स इशू करे 100 अंडर और पब्लिक ने खरीदे 80। अब खरीदने चाहिए थे पब्लिक को कम से कम 90 मिनिमम सब्सक्रिप्शन के रूल की वजह से, पर पब्लिक ने सिर्फ 80 खरीदे and I am short of 10। अगर 10 और बिक जाएं तो मेरा इशू सक्सेसफुल हो जाएगा, वरना मुझे पैसे वापस करने पड़ेंगे। तो अंडरराइटर्स जो होते हैं, अब वो अंडरराइटर इस केस में बचे हुए जो शेयर्स हैं वो खरीद लेगा और मेरा इशू सक्सेसफुल हो जाएगा। इसके बदले वो लोग कमीशन लेते हैं। दूसरा, register with SEC, Securities and Exchange Commission. मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, Securities and Exchange Commission India में सेबी ही है।
मतलब आपको पहले सेबी को बताना पड़ता है कि भाई हम शेयर्स इशू करना चाहते हैं, क्या हम कर लें। सेबी आपके हालात देखेगी, ज़रूरतें देखेगी, आपकी कंपनी की हेल्थ देखेगी, क्योंकि शेयर्स इशू करना एक बहुत बड़ा फ्रॉडुलेंट मैटर हो सकता है। और अगर सेबी को लगेगा कि हाँ भाई आप ठीक ठाक हो, तभी सेबी आपको अलाउ करेगी कि जाइए और शेयर्स इशू कर लीजिए। उसके बाद you have to draft a red herring document. Red herring document एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है हमारे इंडिया में। बेसिकली ये बहुत सारे एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है कि red herring prospectus क्या होता है। सो red herring prospectus बच्चों एक डमी कॉपी होता है prospectus का। आप एक prospectus बनाते हो जो अभी फाइनल नहीं है, इसमें वो चीजें लिखी गई हैं जो होनी चाहिए असली वाले prospectus में, पर इसे लिखकर आप फाइल करके आते हो। जैसे इंडिया में जो रूल है वो इंडिया में कहता है रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास। आप इसको रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज पे फाइल करके आए red herring prospectus को। रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज उस prospectus को देखेगा, उसमें जो लिखी गई बातें हैं वो लॉजिकल हैं, सच हैं, क्योंकि वो आपसे सारे डॉक्यूमेंट मांगेगा। जैसे आपने लिखा है कि हमारी कंपनी पाँच साल से बहुत अच्छा प्रॉफिट कमा रही है, तो वो आपसे पाँच साल के प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट मांगेगा, बैलेंस शीट मांगेगा, कंफर्म करेगा जो आपने लिखा है वो सही है या नहीं है। अगर बेसिकली यहाँ पे बात फाइनल हो जाती है तो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज आपके prospectus को ओके कर देगा एंड then उसके बाद आप उसको फाइनलाइज कर सकते हैं। उसके बाद आप अपने ipo को प्रमोट करते हैं, एडवर्टाइजमेंट देना शुरू करते हैं टेलीविजन में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, न्यूज़पेपर में, सो that कि जब आपका initial public offer असल में आए तो पब्लिक उसको खरीदे। उसके बाद है प्राइसिंग। प्राइसिंग माने कि ipo में लास्ट चीज होती है शेयर्स की प्राइस लिखना, जो शेयर्स हम इशू कर रहे हैं उनकी कीमत क्या होगी। शेयर्स की कीमतें बहुत सारी बातों पे डिपेंड करती हैं कि कंपनी की हेल्थ कैसी है, कंपनी ने क्या पहले शेयर्स इशू कर रखे हैं या नहीं। पहले अगर इशू कर रखे हैं तो बहुत आसान है, मार्केट में हमारा शेयर सौ रुपए का बिक रहा है, अब भी बेसिकली जो शेयर है वो सौ रुपए का ही बिकेगा। पर अगर हम पहली बार इशू कर रहे हैं तो फिर थोड़ा कंसर्न मैटर हो जाता है, ज़्यादा सोचना पड़ता है हमें कि हम कीमत कैसे तय करें। बाकी कीमत कंपनी का स्टेटस, सक्सेस, हर एक चीज़ पर डिपेंड करती है। अगला है available to public. Available to public माने भाई अपने जो ipo है उसको पब्लिक को दे दीजिए, लॉन्च कर दीजिए, लोग उसको खरीदेंगे शेयर्स को, एंड then उसके बाद आपको पता चलेगा कि जो इन्फॉर्मेशन आपने ipo में लिखी है वो कितना अट्रैक्ट कर सकती है लोगों को या नहीं। ipo is basically, ipo में एक prospectus होता है और prospectus ही वो मेन डॉक्यूमेंट होता है जो ipo को सक्सेस या फेल करवाता है। लास्ट है गो थ्रू विद पब्लिक। ये जो गो थ्रू विद पब्लिक है, ये जो पॉइंट है ये असल में ipo की प्रोसेस का हिस्सा कह भी सकते हैं, नहीं भी कह सकते। इसमें होता क्या है, हमारे पास एप्लीकेशंस आए हैं पब्लिक से बहुत सारे, पब्लिक हमारे शेयर्स खरीदना चाहती है, पर बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे पास एप्लीकेशंस शेयर्स से ज़्यादा आ जाते हैं। मैं शेयर्स इशू करना चाहता हूँ दस हज़ार, पब्लिक खरीदना चाहती है बीस हज़ार, तो उस केस में आई हैव टू डिसाइड कि मैं किन के पैसे वापस करूँ और किन को शेयर्स दूँ। That is basically go through the public. और इसको दूसरे वर्ड्स में आप लोग याद रख सकते हैं अलॉटमेंट। सो यहाँ पे बेसिकली हमारा जो PROCESS OF IPO है वो ओवर हो जाता है। बहुत छोटा सा कंसेप्ट था, आई होप आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। मैं आप लोगों के लिए वीडियो के एंड में थोड़ी सी एक्सप्लेनेशंस और अटैच कर दे रहा हूँ प्रिंटेड फॉर्म में, सो that के जो लोग ज़्यादा पढ़ना चाहते हैं वो उसको पढ़ पाएँ। Thank you very much. आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमारे Instagram handle G R commerce पे या फिर हमें नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अगर आपके किसी दोस्त के वीडियो काम की हो सकती है तो उसको ये वीडियो फॉरवर्ड करें। Please subscribe to our channel.